ये कहानी सदियों पुरानी है समुंदर के बीच एक मच्छुआरा जब मच्छिया पकड़ रहा था तब उसका सामना कुछ लोगों से हुआ उन लोगों ने उससे दो सवाल पूछे दूसरे सवाल का जवाब था डर डर उसे होता है जो धोखा देता है दोखा शब्द आने से पहले उससे पूछा गया था पहला सवाल यदि किसी बेगुनाह इंसान को सजा मिलती है और उससे माफी मांगने को कहा जाता है तब उसके अंदर जो तडप होती है वो उसे चैन की सांस नहीं लेने देती और जिन्दगी भर वो आसुओं के बीच में तडपता रहता है उसके अंदर का प्रतिशोद उसे गुनाह के रास्ते पर ले जाता है और बदला लेने की चाहत उसे कभी सकून से नहीं जीने देती लोग उसके साथ वैसा ही बरताब करते हैं जैसा इसा मसी के साथ किया था वो मच्वारा एक पेड़ की च्छाओं में अपनी जिन्दगी बिदाने लगता है इस उमीर में कि शायद उसकी जिन्दगी को सुख की च्छाओं मिल सके गाउं के सारे लोग ये देखकर आश्यर चकित थे हलाकि एक सत्य ये है कि इनसान राज सिंहासन ही क्यों न त्याग दे उसके मन का जो प्रतिशोध है वो उसे कभी सुकून से नहीं जीने देता और ये मच्वारा भी उसी तड़क के साथ अपनी जिन्दगी काटने लगा उसने अपनी लिए एक शांदार घर खईदा लेकिन वहाँ भी उसे सुकून नहीं मिल पाया उसके मन का चैन उससे कोसो दूर जा चुका था उसके जहन में चलने वाले प्रशन दुनिया भर में उसे कहीं भी सुकून नहीं दे पा रहे थे और उसे सुकून मिलता भी कैसे क्योंकि एक मचवारे की जिन्दगी समुंदर के किनारे ही संपूर्ण हो पाती है सागर किनारे उस मचवारे का असल घर था इसलिए अपने मन में यह विचार लिये कि लोगों का दिल जीत कर वो अपना प्रायश्चित पूरा करेगा अपने सागर किनारे के घर में लोट आया ये सही भी था क्योंकि जब तक मन की कलुष्टा को कब्र में दफन न कर दिया जाए मन को कभी सकून नहीं मिल सकता